कहते हैं ऐसी बानी बोलिए जमकर झगड़ा होए, पर उससे न बोलिए जो आपसे तगड़ा होए। यहाँ पर इजराइल अब इसने मोर्चा खोल दिया है सोरोस के खिलाफ। सोरोस वही ना, George Soros, हाँ जी बिल्कुल वही। भारत और इजराइल दोनों एक तरफ खड़े दिख रहे हैं और जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ अचानक से पीएम मोदी और मालदीव के राष्ट्राध्यक्ष से मुलाकात होती है और उसके बाद नए राष्ट्रपति मुइजू ऐलान करते हैं। जानेंगे मुइजू ने क्या ऐलान किया है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। वैसे आपको बता दें, मोइजू और पीएम मोदी मिले, दोनों के मिलने के बाद लग रहा था कि आगे को लेकर क्या होगा। अब जरा सोचिए, मालदीव के जो नए राष्ट्रपति हैं मोहम्मद मोइजू, उन्होंने सत्ता हथियाया है, यानी सत्ता पाया है ये कह के कि हम भारत की सेना को यहाँ से भेज देंगे। तो जाहिर सी बात है भारत की सेना को तो भेजना ही है, वरना सत्ता हिल जाएगी, कुर्सी हिल जाएगी एकदम से ना हुआ तो। तो ये बात तो तय ही थी। कहा जा रहा है कि पीएम मोदी और मोइजू के बीच मुलाकात हुई और उसके कुछ घंटों के बाद कहा गया मोइजू के द्वारा कि जी हाँ, हमारी बातचीत हुई है और भारत सरकार तैयार है अपने सैनिकों को वापस लाने के लिए। मालदीव के राष्ट्रपति ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की और भारतीय हेलीकॉप्टरों को ऑपरेशनल विमानों को कैसे रखा जाए इस पर चर्चा की और दोनों ही देश एक कोर ग्रुप बनाने को लेकर सहमत हुए, जो एक सेटअप होगा जो गौर करेगा कि हेलीकॉप्टरों का ऑपरेशन आगे कैसे होगा। राष्ट्रपति मोइजू ने माले में संवाददाताओं से कहा कि हमारे बीच हुई चर्चा में भारत सरकार भारतीय सैनिकों को हटाने को लेकर सहमत हो गई है। हम विकास परियोजनाओं से संबंधित मुद्दों को हल करने के लिए एक उच्च स्तरीय समिति गठित करने पर भी सहमत हुए हैं। द्वीप राष्ट्र के पास आपातकालीन चिकित्सा निकासी और बाद बाकी कई सारी मदद के लिए दो हेलीकॉप्टर दिए गए थे। सतहत्तर भारतीय सैन्य कर्मी थे। तो अब कहा जा रहा है कि यहाँ से भारत अपनी सेना को हटा रहा है। वैसे आपको बता दें, कहा यह जा रहा है कि अब वहाँ सेना नहीं रहेंगे, लेकिन आम लोगों का ग्रुप रहेगा। अब ये आम अधिकारी होंगे जो सैनिक नहीं होंगे और इन हेलीकॉप्टरों के संचालन को देखेंगे। तो अब इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि मालदीव की कहानी अभी पूरी तरीके से खत्म नहीं हुई है, चैप्टर क्लोज नहीं हुआ है, थोड़ा रूपरेखा और रंग बदल गया है। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ एक बड़ी बात हुई है और ये बात भारत के लिए कहीं ना कहीं बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद है। इजराइल और हमास के जंग में क्या हो रहा है आपको बता दें, सबसे पहले तो अमेरिकी राष्ट्रपति की नींद उड़ी हुई है। क्यों? अमेरिका के कई प्रमुख राज्यों में मुस्लिम अमेरिकी नेताओं ने शनिवार को गाजा में इजराइल के युद्ध के दृढ़ समर्थन की वजह से मौजूदा राष्ट्रपति जो बाइडेन के खिलाफ एकजुट होने का ऐलान किया है। मुस्लिम नेताओं ने फैसला किया है कि वो अगले साल होने वाले राष्ट्रपति चुनाव में जो बाइडेन को वोट नहीं देंगे। अमेरिका में मुस्लिम नेताओं का ये फैसला एबंडन बाइडेन हैशटैग के साथ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्विटर पर ट्रेंड करता रहा। और ये अभियान उस वक्त शुरू हुआ है जब मिनेसोटा के मुस्लिम अमेरिकियों ने बाइडेन से 31 अक्टूबर तक युद्ध विराम का आह्वान करने की मांग की थी। लेकिन जब ऐसा नहीं हो पाया तो धीरे धीरे ये अभियान अमेरिकी राज्य मिशिगन, एरिजोना, विस्कॉन्सिन, फ्लोरिडा तक फैल गया है। मिनेसोटा के मुस्लिम अमेरिकी समूह का कहना था कि हम चाहते हैं यहाँ पर अब ये युद्ध रुक जाए, निर्दोष लोगों की हत्या ना हो और इस जीनोसाइड को रोका जाए, वरना हम बाइडेन के साथ खड़े नहीं रहेंगे। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं इस ट्वीट को जो किया जा रहा है। खैर, तो इसका क्या मतलब है, इजराइल रुक रहा है? नहीं जी, इजराइल रुक नहीं रहा है, बल्कि इजराइल ने गाजा के दूसरे सबसे बड़े शहर को खाली करने का आदेश दे दिया है। दुनिया से हमास का नामो निशान मिटाने का ऐलान कर दिया है। कतर से अपने एजेंट मोसाद को बुला लिया है, अपने चीफ मोसाद को बुला लिया है और बोला है अब बात करने की जरूरत नहीं है। सोमवार को खाली करने का आदेश जारी किया गया। इजराइल ने पूरे गाजा पट्टी में हमास के खिलाफ ग्राउंड ऑपरेशन करने शुरू कर दिए हैं और कहा जा रहा है कि पूरे गाजा पट्टी में हमास के ठिकानों पर या तो इजरायली सैनिक बमबारी कर रहे हैं या फिर जमीनी लड़ाई लड़ रहे हैं। इजरायली सेना ने गाजा पट्टी के दूसरे सबसे बड़े शहर खान यूनुस के उत्तर पूर्वी हिस्से के आस पड़ोस के लोगों को अपनी सुरक्षा के लिए वहां से चले जाने का आदेश दिया है। उन्हें सुदूर दक्षिण के इलाकों में जाने का निर्देश दिया गया है। आपको बता दें, खान यूनिस दक्षिणी गाजा में स्थित है, जहां हजारों हजार नागरिक पहले से उत्तरी गाजा से भागकर पहुंचे थे, क्योंकि इजराइल ने पहले गाजा एनक्लेव के उत्तरी हिस्से में हमास के खिलाफ अपना अभियान शुरू किया था। इजराइल ने उन लोगों को उन क्षेत्रों से भगाने के लिए कई दौर की चेतावनियां जारी की है और जहां बाद में इजरायली सैनिकों ने भारी बमबारी की है, जिसके वजह से यूएन के अधिकारियों की आलोचना का भी सामना करना पड़ा, जो कहते हैं कि गाजा में अविश्वसनीय बिजली और इंटरनेट की स्थिति टूटने के कारण आम लोगों के लिए जानकारी पहुंचना भी मुश्किल हो जाती है। अब इजराइल ने 7 अक्टूबर को हमास हमले के बाद उत्तरी गाजा पट्टी में बमबारी शुरू की थी और उत्तरी गाजा पट्टी के लोगों को दक्षिणी गाजा पट्टी में आने के लिए कहा था और अब इजराइल ने जमीनी अभियान को पूरे गाजा पट्टी में शुरू कर दिया है। दक्षिणी इजराइल, जहां ज्यादातर शरणार्थी शिविर मौजूद हैं, उन इलाकों की स्थिति और भी ज़्यादा खराब होने की आशंका बढ़ गई है, क्योंकि अब उन क्षेत्रों में भी इजरायली ऑपरेशन शुरू होने की संभावना है। लिहाजा अब यहाँ पर कहा जा रहा है कि मानवीय संगठन उतर सकते हैं। इजरायली सेना ने सोमवार को कहा कि उसने रात भर में हमास के 200 ठिकानों पर हमला किया, जिसमें उत्तरी गाजा में स्कूलों के अंदर स्थित आतंकवादी अभियान स्थलों को नष्ट करना भी शामिल है। अब कहा जा रहा है कि ये हमास क्या कर रहे हैं, नीचे नीचे बहुत सारा बंकर, बहुत सारा चीज बना रखा है और ऊपर से अस्पताल, स्कूल का सहारा ले रहे हैं, इनके पीछे छिपने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा गलत है। खैर, अब जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो इजराइल ने साफ कहा है कि देखो, हम किसी को ऐसा नहीं कर रहे हैं कि एक जगह से दूसरी जगह भेज रहे हैं। अब इन सब के बीच में नीदरलैंड में जो मानव अधिकार संगठन है उन्होंने केस ठोक दिया है। क्यों केस ठोक दिया है? एक ग्रुप का कहना है कि नीदरलैंड इसने एफ थर्टी फाइव के कंपोनेंट बेचे और इसकी वजह से आज इजराइल के पास एफ थर्टी फाइव है और इजराइल इसका इस्तेमाल कर रहा है खिलाफ में हमास के और गाजा के, जो होना नहीं चाहिए। जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ इस बार जॉर्ज सोरोस के खिलाफ भी इजराइल के एम्बेसडर ने यूएन में आवाज़ उठानी शुरू कर दी। आपको बता दें, इन्होंने कहा कि जॉर्ज सोरोस ने 15 मिलियन डॉलर दिए हैं एक एनजीओ को, एक ऐसे एनजीओ को जो हमास ग्रुप को सपोर्ट करता है। इजरायली एम्बेसडर गिलाड अर्दन ने कहा कि सोरोस के डोनेशन का इस्तेमाल बहुत ही गलत कार्यों के लिए किया जा रहा है। वैसे आपको बता दें, जॉर्ज सोरोस को लेकर कई बार इल्जाम लगते रहे हैं। पीएम मोदी के खिलाफ भी इसी तरह की फंडिंग की बात कही गई थी। जॉर्ज सोरोस ने तो सामने आकर कह दिया था। वहीं दूसरी तरफ एलन मस्क भी ये आलोचना करते हुए देखे गए हैं जॉर्ज सोरोस का कि जॉर्ज सोरोस जो कर रहे हैं उससे दुनिया में अव्यवस्था फैल रही है। इस अरबपति के ऊपर ये आरोप लगते हैं कि ये अपनी संस्थाओं द्वारा और अपने पैसे के बल पर सत्ता बदलने की कोशिश करते हैं। खैर, इन सब मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।